सीसा माउविधान सबाव अप्चनाओं में कुल 275 पोलिंग स्टेशन बनाय चाएंगे और 27770 मंताता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे सीसा माउविधान सबाव अप्चनाओं के लिए मतदान 13 नवंबर को हुगा ये जुआनकारी जुला अधिकारी वर जुला दर्वाचुन अधिकारी राकेश कुमार सिंग ने प्रेस वार्टा में दी उन्होंने बताया कि सीसा माउविधान सबाव अप्चनाओं के लिए एक पिंक बूद बनाया चाएगा जिस पर सभी कर्मिच्वारी महलाई ही होंगी इसी तरह दिव्यांग सहाइक बूद भी होगा जिस पर सभी दिव्यांग मददान कर्मी होंगे इसके अलावा एक मोजल बूद भी स्थापित किया जाएगा जिलान दर्वाचुन अधिकारी राकेश कुमार सिंग ने कहा कि चुनाओ अधर्श आचार सहीता का सक्ति से पालन कराया जाएगा सिसमाओ उठ्चनाओ को लेकर 25 अक्टूबर को नमंकर की अंतन तारिक 28 अक्टूबर को नमंकर पत्रों की जाज 30 को नमंकर पत्रों वापस लेना 13 नमबंबर को मतदान और 20 को मतगरना होगी जिलान नमबंबर को सिसमाओ उठ्चनाओ को लेकर पूरा कारिक्रम जारी कर दिया है बताया कि सिसमाओ उठ्चनाओ को लेकर शित्र में मंगलवार सही आदर्श अचार सही ताल लागू हो गई है 25 अक्टूबर को नमंकर की अंतन तारिक 28 अक्टूबर को नमंकर पत्रों की जाज 30 को नमंकर पत्रों वापस लेना 13 नमंबर को मतदान और 20 को मतगरना होगी लेरा पुरुष और 1,26,556 महिला और एक थर्ड जेंडर मत आता है एंटिवे टाइम के लिए कानपूर से विश्वाल सेनी की रिपोट भारत निर्वाचन आयोग ने दीनांक सीशा मो का उप चुनाओ है जिसके उप निर्वाचन की जो अधिशूचना है वो जारी कर दी है और जिसके अनुसार निर्वाचन की अधिशूचना जारी करने का जो दीनांक है वो 18 अक्टूबर है साथ ही नाम निर्देशन का जो अंतिम दीनांग होगा वो 25-10 होगा काने का विप्राई यह है कि 18 तारीक से शीशा मोविधानसभा उप्चुनाओं का निर्वाचन के लिए अधिशुचना जारी हो जाएगी वो नाम निर्देशन पत्र जो अठारा तारीक से लिए जाएंगे और अंतिम तारीक वो 25 अक्टूबर होगी इसका जो नाम निर्देशन की जांच का जो दीनांग है वो अंतिम दीनांग 28-10-2024 होगा नाम वापसी 30 अक्टूबर को होगी और मददान का दीनांग 13 नवंबर है इसी तरह से मदगणना का जो दीनांग है वो 23 नवंबर है और दीनांग जिसके पूर्व निर्वाचन पूरा कर लिया जाएगा वो 25 नवंबर 2024 है अगर हम सीसा मोव विधान सभा निर्वाचन छेत्र में मतदाताओं की बात करें तो इस विधान सभा में 1,44,214 पूरुस मतदाता है और 1,27,195 मतदाता है प्रांस जेंडर दो हैं कुल 2,71,411 मतदाता है और इसमें यह जो 2024 का लोगसभा निर्वाचन हमारा हुआ था उसका मैं बता रहा था मतदाताओं की संक्या और अभी जो हमारा बर्तमान में मतदाताओं की संक्या है वो पुरुस 1,43,213 महिला मतदाता 1,27,556 और जो ट्रांस जेंडर है वो यह कुल मतदाता 2,79,770 है तो और जो 18-19 आयुवर्ग के जो कुल मतदाता है वो 4,921 मतदाता मतदान करेंगे जिसमें पुरुस 2,504 है और महिला 2,417 है कुल 11,68 दिव्यांग मतदाता है जिस विदानसभा सीथ के साथ ही जो सीशामो विदानसभा उप निर्वाचन में जो 80 प्लस आयुवर्ग के मतदाता है वो 2,914 लोग है जो अपने मतदिखार का प्रेयोग करेंगे इसी तरह से हमारा जो विदानसभा निर्वाचन चेतर वार अगर हम देखें तो कुल हमारी जो पॉलिंग लोकेशन है वो 48 मतदान के इंदर है और मतदे अस्तल हमारे 275 है इसी तरह से इस विदानसभा चेतर में एक पिंक बूत भी अस्थापित किया जा रहा है जिस पर सभी मतदान महिला मतदान कर्मी तैनात रहेंगे साथी एक PWD द्वारा मैनेज़ बूत भी दिव्यांग मैनेज़ बूत भी बनाया जाएगा जहां पर दिव्यांग मतदान कर्मी तैनात रहेंगे एक यवा मैनेज़ बूत रहेगा जहां पर यवा रोक हमारे यवा कर्मी होंगे वहां पर इसी तरह से एक model booth भी बनाएंगे वहाँ पे मतदान का model booth भी बनेगा तो अगर हम देखें यहाँ पे तो अकुल मिला करके जो मतदाताओं की संख्या दिव्यांग मतदाताओं की 1161 है और 80 प्लस आउबर के मतदाताओं संख्या 2914 है तो इसमें जो पोस्टल वैलेट की वेवस सब्सक्राइब की जाएगी इसी तरह से जो कुल 275 पोलिंग स्टेशन और 48 पोलिंग लोकेशन पर कुल राम संकर जी और उनके साथ जो है वो कारियों के संबाधन के लिए जो है नोडल अधिकारियों की भी तैनाती की गई है आप दोगों को इसका बेस्तित विवरन आइसिंक उपलब्द कराया जा चुका है जिसमें कौन सी वेवस्ता हैं कौन-कौन से अधिकारी देखेंगे उनका पूरा विवरन आगे जो है वो दिया गया हैं इसी तरह से आचार संगीता के अनुपालन के लिए इसमें गटित कर दी गई जिसमें तीन सेस्टी टीम है तीन एफस्टी टीम है और वीवीटी एक टीम होगी और असिस्टेंट एक्सपेंडिचर आप्जरवर की भी त हैं साथ ही निर्वाचन कारिक्रम की गोशन जारी होने के साथ ही शीशा मोविदान सबत्षेटर में आदर शारात संगीता जारी लागू हो गई है और इसको जो है इसका आदर साचार संगीता के के प्रावधानों को लागू करने के- dirty है वो राजेत्श कुमार जी है जो हम और वी जो आप पूछ रहे हैं कारेक्रमों के बारे में उसमें कोई भी ऐसा कारेक्रम कहीं भी पूरे जनपत में उस जुनाव से कनेक्टेट नहीं हो सकते हैं मत समझ रहें, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, जो उससे connected नहीं होगी, लेकिन विखास कारें की जहां तक बात है, उस विधानतवा चेतर में जो कारे रनिंग में चल रहे हैं, वो चलते रहेंगे, कोई नए काम स्टार्ट नहीं होंगे, अन्य चेतरों में नए काम स्ट सुर्खियां बन जाती हैं, दिन की हर सुर्खी का निकलेगा निचोड, हर ख़बर को पेश करेंगे बिना तोड मरोड,